कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math masti पर। दोस्तों, मैं हूं विपिन यादव और आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, बेसिक मैथ है, इसका एपिसोड नंबर ये तेरह होगा। आपको पता है एपिसोड आज होगा हमारा तेरहवा। तो तेरहवा में हम आज सीखेंगे fraction के इस टाइप के सवाल को। दोस्तों, इसकी सैकड़ों वीडियो यूट्यूब पे पड़ी हुई है और इसके बहुत बेहतरीन ट्रिक भी है, सब लोग बताते हैं। और ऐसी वीडियो आपने अगर देख लिया है तो कोई बात नहीं, समझ में आ गया तो अच्छी बात है, देखने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर समझ में नहीं आया है या पहली बार देख रहे हैं तो इसको देख लीजिए, नॉलेज वाली बात है। एग्जाम में पूछे गए सवाल, ये सारे सवाल ना किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं अभी तक। तो अभी हम शुरू करेंगे, इसको देखेंगे और एकदम कंसेप्ट से समझेंगे। देखिए, ऐसा सवाल ऐसा जब भी होता है, ये एक प्लस एक बट्टा एक प्लस एक बट्टा, ये चार पांच बट्टे करके दे देंगे। आपको लास्ट वाला चीज को देखना है, दो बट्टा तीन, तो दो और तीन लिख देना है, ऊपर वाला पहले नीचे वाला बाद में। अब उसके बाद ये देखिए एक प्लस एक प्लस एक प्लस एक प्लस कितनी बार है, एक दो तीन चार पांच बार, तो पांच गो डॉट बना लीजिए ऊपर, ठीक है, एक दो तीन चार पांच बार। अब आगे वाला में पीछे वाला जोड़िए, तीन आ दो कितना पांच, फिर पांच आ तीन आठ, आठ आ पांच तेरह, तेरह आठ इक्कीस, इक्कीस तेरह चौंतीस, यानी लास्ट में हो गया चौंतीस, उसके पीछे है इक्कीस बट्टा में इक्कीस लिख देना है। चौंतीस बट्टा इक्कीस आपका आंसर हो गया ऑप्शन सी। दोस्तों अगर नहीं समझे हैं तो कोई बात नहीं, अगला सवाल देखिए आपको समझ में आ जाएगा। वैसा ही तो है, x बराबर इतना है तो इतना का मान पूछा है। सबसे पहले ये वन बाई टू को मैं लिखूंगा एक और दो, उसके बाद देखो ये वन बाई टू आपने लिखा, उसके बाद एक दो तीन चार, चार बार प्लस प्लस है, एक दो तीन चार, दो और एक जोड़ूंगा तीन, तीन और दो कितना पांच, पांच आ तीन कितना आठ, आठ पांच कितना तेरह, यानी ऊपर में है तेरह नीचे में है आठ, तेरह बटा आठ। तो ये x का मान आया, हमें x बराबर इतना दिया था तो x का मान आया तेरह बटा आठ। अब हम क्या करेंगे, यहां रख देंगे दो गुना x का मान तेरह बटा आठ प्लस सात बटा चार। अब देखिए दो चौके आठ, ये चार चार, तो तेरह सात कितना होता है बीस, तो बीस में चार से भाग दूंगा, आंसर कितना होगा पांच होगा। बात है समझ आ जाइए।
अगला सवाल देख लीजिए, इस सवाल को बनाना है तो यहाँ देखिए दो बराबर x plus, x plus है, ये वन प्लस नहीं है। इस टर्म को छोड़िए आप, इतना का बताइए कि मान निकाल सकते हैं? हाँ निकाल सकते हैं। कैसे? तो वन बाई टू लिखेंगे, वन बाई टू को आप क्या लिख देंगे? आप लिख देंगे इतना को अभी छोड़िए, ये एक प्लस एक बट्टा पांच प्लस एक बट्टा दो, तो एक बट्टा दो को एक दो लिखेंगे, डॉट डॉट यहां लगाएंगे क्योंकि ये दो बार प्लस है। लेकिन दोस्तों अगर दो एक तीन लिखते हैं तो ये ऐसा तब कर सकते हैं, देखिए दो एक तीन, तीन आ दो पांच, ऐसा तब करते पांच बट्टा तीन होता जब इस पांच के जगह भी एक रहता। ये सही नहीं है। इसको कैसे करेंगे? इतना का तो मान हम अभी निकालेंगे ही नीचे वाले का, इसको छोड़ने के बाद जो नीचे बचा है इसका मान निकालेंगे, लेकिन इसका निकालेंगे इस बार इस तरीके से। इस वन बाई टू को वन बाई टू लिखा, एक प्लस दो प्लस, दो बार प्लस है यहां लिखा, और ये देखो पहले पांच है तो यहां पांच लिख दिया, फिर एक है तो यहां एक लिख दिया। करना यह होता है कि जोड़ना तो इसको है, पर ऊपर वाला से इसको गुना करना है, जो गुणन फल आएगा उसमें एक को जोड़ना है। पांच को दो से गुना करिए और तब एक को जोड़िए, पांच दूना दस आ एक ग्यारह, यहां हो गया ग्यारह। अब फिर आगे जो लिखाएगा इस ग्यारह को एक से गुना करना है और इसके पीछे वाला संख्या जोड़ना है, ग्यारह कम ग्यारह दो तेरह, यानी तेरह ऊपर में ग्यारह नीचे में, तेरह बट्टा ग्यारह। लेकिन तेरह बट्टा ग्यारह किसके बट्टा में? देखिए दो बराबर x प्लस वन बट्टा, ये आया तेरह बट्टा ग्यारह। दोस्तों ये ग्यारह ऊपर चला जाएगा तो ग्यारह एकम ग्यारह। देखिए अब हो गया, देखिए अगर इसको इधर भेज देते हैं तो दो माइनस ग्यारह बट्टा तेरह बराबर एक हुआ, तेरह दूना छब्बीस में से ग्यारह चला गया, छब्बीस में से ग्यारह चल गया तो पंद्रह, पंद्रह बट्टा कितना तेरह, एक्स का मान हो गया पंद्रह बट्टा तेरह, ऑप्शन डी हो गया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह बात समझ में अच्छे से आ गया होगा। दोस्तों हो सकता है एक सवाल और जो आपके लिए, ये सवाल देखिए, इस सवाल को देखिए, क्या इस सवाल को आप कर पाएंगे? हाँ, ये देखो एक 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 है तो कोई दिक्कत नहीं, ये दो और तीन है तो दो तीन लिख दिया, माइनस माइनस में एक दो तीन चार बार है तो एक दो तीन चार बार लिखा। अब क्या करना है, वही काम, इस बार तीन में से दो घटेगा एक लिखेगा, जैसे तीन में दो जोड़ के लिखते थे, इस बार माइनस है तो घटा के लिखेंगे, प्लस होता तो जोड़ देते, तीन में से दो घटा एक। अब एक में से अगर तीन घटाओगे तो माइनस में दो आ जाएगा, अब माइनस दो में से एक घटाओगे तो माइनस में तीन आ जाएगा। कैसे? माइनस दो में से घटाओगे माइनस एक, तो ये माइनस तीन न हुआ जी। अब जो माइनस तीन आ गया, इस माइनस तीन में से फिर माइनस दो घटाओगे, पिछला घटा दे दें, अगला में से पिछला घटा दे। अब माइनस दो जब घटाओगे तो ये देखिए माइनस तीन माइनस तीन, ये हो गया प्लस दो, यानी हुआ माइनस एक लास्ट में, यानी यहाँ हुआ लास्ट में माइनस एक। तो लास्ट में है माइनस वन, ये ऊपर में चल गया, उसके पीछे वाला नीचे में आ जाता है। माइनस माइनस खत्म, एक बटा तीन। आपका आंसर कौन हो गया जी? एक बटा तीन, ऑप्शन सी। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि इस तरह के सवाल अब आपको परेशान नहीं करेगा। अगर आप ये पहली बार देख रहे थे, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर आपको बेसिक चीजें गणित की मिलेगी देखने को, और मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.